जय हिंद everyone, welcome to Royals Education. Royals Education पे आप सभी का स्वागत है। Do confirm that I am visible and audible to all of you. Please confirm करें कि मेरी आवाज़ अभी आप लोगों तक अच्छे तरह से पहुंच पा रही है, आप लोग मुझे सुन पा रहे हैं। So do confirm everyone. Okay, Harsh जय हिंद, अंशिका जय हिंद, कांति सिंह, अंशिका, आकांक्षा, सबका स्वागत है Royals Education पे। चलिए इस क्लास को हम शुरू करते हैं और आज हम पढ़ने वाले हैं बिल्कुल ही हमारे जो Caste Movement के बारे में हम पढ़ रहे थे कि हमारे पूरे, अ, इंडिया में अलग-अलग जगहों पे जो Non-Brahmin Movement या फिर आप समझ लो कि Caste Movement कौन-कौन से हुए थे, कहाँ-कहाँ पे हुए थे, किसने किसने किए थे, इन सारी चीज़ों के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ठीक है, इसी में अब हम पढ़ेंगे आंध्रा में और आपके कर्नाटक में और केरल में कुछ मूवमेंट हुए जो कि जाति व्यवस्था के खिलाफ थे। और देखो, अगर हम समाज और जाति व्यवस्था के नाम पे देखें तो ये मूवमेंट सही थे, बट अगर, अगर आप देखोगे कि किसी धर्म के ऊपर चोट करने के, के अगर हिसाब से सोचो तो ये आपकी मर्जी है, बट मैं आप लोगों से यही कहूंगा कि you all are very mature enough and you are writing for UPSC examination, so please have a broad spectrum, right? कट्टरवादी नहीं बनना है, हर एक धर्मों को स्थान देना है, क्लियर? हर एक धर्मों को स्थान देना है और ये सोचना है कि सर इन लोगों के बारे में आप क्यों पढ़ा रहे हैं, राइट? क्यों पढ़ा रहे हैं, क्यों जरूरी है सर पढ़ना जब, अ, किसी धर्म के प्रति ये, तो मैं आपको बस इसलिए पढ़ा रहा हूं कि किसी जाति व्यवस्था को खत्म करने के लिए, चलो ये लोग बहुत परेशान थे and if they started some movement and they might have uttered something which is not in the favour of my religion और your religion और एनी रिलीजन, तो हो सकता है कि इसकी वजह से हमें थोड़ा बुरा लगे, लेकिन बुरा लगने से क्या मतलब है? समाज में देश को उस समय आजादी पानी थी और जाति व्यवस्था को हटाना था और ये लोग काफी समय से दबे हुए थे, राइट? और उसकी वजह से कुछ भी कहें तो कहने दो, क्या दिक्कत है? क्लियर? अ, सालू जय हिंद, कांति सिंह जय हिंद, सबका स्वागत है। आकांक्षा जय हिंद। समझ रहे हैं आप लोग? तो आज हम पढ़ेंगे Tripuraneni Ramaswami Chowdary, 1887 से 1943 तक थे। <clears throat> उसके बाद हम पढ़ेंगे Vokkaligas और Lingayats के बारे में, Shri Narayan Guru के बारे में। क्लियर? ये जो पहला नाम हमने आपको बताया Tripuraneni Ramaswami Chowdary, he is from Andhra Pradesh. कहां से हैं भाई? आंध्र प्रदेश।
ठीक है, उसके बाद से जो अगला नाम हम देखेंगे वो थे वोकलिग और लिंगायत। आप सभी जानते हैं that these people are from Karnataka. और फिर हम जानेंगे Shri Narayan Guru, तो ये हैं, ही is from Kerala, Kerala. ठीक है, पूरा नाम लिख दूं तो ये हैं हमारे Tripuraneni, हम लिखेंगे Tripuraneni Ramaswami, Ramaswami Chowdary. इनकी जन्म मृत्यु लिख लीजिए 1887 से 1887 से लेकर के 1943 तक है। फिर हम लिखेंगे वोकालिक के बारे में, वोकालिक एवं लिंगायतों के बारे में, लिंगायत। फिर हम पढ़ेंगे Shri Narayan Guru के बारे में, Shri Narayan Guru. जय हिंद अजय। Shri Narayan Guru, इनका जो, अ, जन्म मृत्यु है वो हमारी 1854 से लेकर के 1854 से लेकर के 1928 तक है। ओके, सब लोग, आप लोग, अ, इसके बारे में समझ रहे हैं। सालू जय हिंद, सबका स्वागत है। ठीक है, today I am going to speak about few non, uh, Brahmin movements, the caste movement which actually happened into the Andhra Pradesh, into the K, uh, into the Karnataka and into the Kerala. The names are respectively Tripuraneni Ramaswami Chowdary, Vokkaliga एवं Lingayat, Vokkaliga and Lingayat, Shri Narayan Guru. ठीक है, Shri Narayan Guru, इनके बारे में हम पढ़ते हैं। And these are the caste movement. So just have a broad spectrum so that you can accept if something is being told against Brahmanism. ठीक है, इसलिए अपने थोड़े <coughs> क्यों, क्योंकि this movement was also required because the life of the people, life of the lower class people of the Shudra, especially, uh, in the south, was very much poor.
तो अगर इन लोगों ने कुछ गुस्से में कहा तो भाई जायज है कि वो कुछ भी कहेंगे, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। पहला नाम है Tripuraneni Ramaswami Chowdary, 1887 to 1943 and self respect movement Andhra Pradesh का। पहला नाम जो हमें मिलता है इसका नाम है त्रिपुरानेमी। इन व्यक्ति का जो नाम है वो है Tripuraneni Ramaswami, Ramaswami Chowdary, और इनकी जन्म एवं मृत्यु है 1887 से लेकर के 1943। और एवं इनके बारे में और क्या हम पढ़ेंगे, इनके हम पढ़ेंगे आत्मसम्मान। इनके बारे में काफ़ी डिटेल हमें नहीं पढ़ने की ज़रूरत है, जो जो डिटेल होगा मैं वो खुद आपको पढ़ाता ही हूँ। एवं आत्म सम्मान या कुछ आप इसको कह सकते हैं स्वाभिमान आंदोलन, स्वाभिमान आंदोलन। और ये कब का है, कहाँ से संबंधित है, तो ये संबंधित है हमारे भाई आंध्र प्रदेश से। क्लियर, आंध्र प्रदेश से। अच्छा, एक बात मुझे आप ये कंफर्म कर दीजिए कि ऐसा तो नहीं लग रहा है ना, मतलब कि, अ, do you have this in your book, आपके किताब में है जो भी मैं पढ़ा रहा हूं, ये नॉन ब्राह्मण Caste Movement में ये किताब में है, Tripuraneni Ramaswami Chowdary, Vokkaliga Lingayats। बताइएगा क्या आपकी किताब में है या नहीं है? चलो कोई बात नहीं, बताना, आवाज नहीं है। जय हिंद Deepti, good evening Akshita. Do you, uh, नहीं सर बुक में नहीं है, कोई बात नहीं, बुक में नहीं है, बट आपके यूपीएससी के सिलेबस के हिसाब से बहुत जरूरी है, तो इसको जरूर पढ़ें, ठीक है। अधिकतर लोगों की किताब में नहीं होगा, बट यूपीएससी के बुक के हिसाब से, Caste Movement के हिसाब से ये बहुत ही जरूरी है। So please read it. So जो लोग भी नए ज्वाइन किए उनको मैं बता दूं कि we are reading non Brahmin movement, caste movement, जो जैसा कि हम पढ़ते आ रहे हैं, और अब की बार हम नॉन ब्राह्मण और Caste Movement यानी कि गैर ब्राह्मण एवं जातीय आंदोलन जो कि हमारे आंध्र प्रदेश में हुए, जो कि हमारे कर्नाटक में हुए और केरल में हुए, उनके बारे में। ओके, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बुक में नहीं है तो <laughs> यहाँ पे पढ़ लो थोड़ा सा, ठीक है। See, in Andhra region the non Brahmin movement was basically for socio cultural reforms of the non-Brahmin groups like Kammas, Reddys, Balijas and Velma. अब देखो रेड्डी, बालिजा, वेल्मा, कम्मा, ये छोटी जाति नहीं है वहां पे, ओके, कोई बात नहीं, हमारे भरोसे हो तो ठीक पढ़ रही हो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। सो आप बस ये जान लो कि अगर हम इस क्षेत्रों की बात करें, आंध्रा वाले क्षेत्रों में, तो वहां पर रेड्डी जो है, रेड्डी, रेड्डी, बालिजा, वेलमा, कम्मा, वो छोटी जाति नहीं है, वो बड़ी जातियां हैं। वो ऐसे ही बढ़िया, वो ऐसे ही बड़ी जातियां हैं जैसे कि, जैसे कि हमारे यहाँ पे नॉर्थ इंडिया में कुछ और भी बड़ी जातियां हैं, जैसे आप मान लो कि राजपूत हो गए, राइट। तो हम ब्राह्मण नहीं हैं, मैं ब्राह्मण नहीं हूं, मैं क्षत्रिय हूं। लेकिन देखो जो जातीय व्यवस्था थी, चतुर्वर्ण व्यवस्था, वो नॉर्थ में अलग प्रकार की थी और साउथ में अलग प्रकार की थी। क्या, क्या दोनों में अंतर था? नॉर्थ में आप देखो कि नॉर्थ में ब्राह्मण एकदम शीर्ष पे होता था, उसके नीचे क्षत्रिय होते थे, लेकिन क्षत्रिय जो थे वो प्रशासक थे, राजा थे, इसलिए क्षत्रियों का मान खूब ज्यादा था पूरे नॉर्थ इंडिया में। भाई जितना ब्राह्मण को श्रेष्ठ माना जाता है आज भी, आज हमारे देश में वैसी ब-, ब-, व्यवस्था नहीं है। We already have a very good constitution here which is not less than any religious book, जो किसी भी धार्मिक किताब से बेहतर है, किसी भी धार्मिक किताब से बेहतर है भाई, ठीक है। तो हमारे पास ऑलरेडी हमारा संविधान है जो कि हमको आपको सबको बराबर रखता है, लेकिन फिर भी नॉर्थ में देखोगे तो कुछ ब्राह्मणों को अभी भी ऐसा एयर रहता है या क्षत्रियों को अभी भी एयर रहता है कि भैया हम बड़े हैं, राइट। पहले हमारे अंदर भी एयर था कि हम बड़े हैं, राइट। पढ़ाई वढ़ाई करी, आप लोग भी पढ़ाई वढ़ाई करो, सारी चीजें, हम छोटे हैं हम बड़े हैं। शिक्षा सभी बंधनों से आपको मुक्त कर देगी, ठीक है। जो भी हार्ड फीलिंग है ना कि मतलब वो क्षत्रिय है या वो ब्राह्मण है, ये अच्छे तरह से पढ़ोगे, शिक्षा सारी चीजें आपके अंदर से खत्म कर देगी, ठीक है। तो ये जो व्यवस्था है, ये व्यवस्था द सेम जो superiority of the Brahmin, superiority of the Kshatriya, which is there in the, which is there in the north here, जो आज नॉर्थ में भी है या उस समय थी, वैसी व्यवस्था साउथ में नहीं थी। साउथ में दो प्रकार की व्यवस्था थी, या तो आप ब्राह्मण हैं और नहीं तो आप गैर ब्राह्मण हैं। समझ रहे हैं आप लोग? आप भले रेड्डी हैं, आप भले वेलमा हैं, बालिजा हैं, कम्मा हैं, ये लोग ऊंचे जाति के लोग हैं लेकिन ब्राह्मण नहीं है। ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे आपके यहाँ क्षत्रिय, भूमिहार या फिर कई सारे ऐसी जातियां हैं, जैसे कुछ जगहों पे जाट, क्लियर, श्रीवास्तव। तो ये जो जातियाँ जो जनरल में आती हैं, ये लोग कम्मा, रेड्डी, बालीजा, बेलमा, ये लोग सामाजिक दृष्टि से दे वर वेरी पावरफुल, बहुत बहुत अमीर लोग थे। तो आप सोचोगे सर ये अमीर लोग थे, फिर इन्होंने जाति व्यवस्था के लिए क्यों लड़ाई लड़ी, क्यों ऐसा किया? तो ये चाहते थे क्योंकि साउथ में तो व्यवस्था थी, या तो आप ब्राह्मण हैं और नहीं तो आप ब्राह्मण नहीं हैं। नॉर्थ वाला व्यवस्था हमारे उत्तर भारत जैसा नहीं था, और अगर आप ब्राह्मण नहीं हैं तो ब्राह्मणों से आप नीचे हैं, राइट। हर एक जगह पे आपको नीचा देखा जाएगा। साउथ में मतलब, मतलब बहुत बुरा हाल था। क्लियर है? तो अब ये बात समझ लो कि आंध्रा के क्षेत्र में, आंध्र, अब मेरे कई सारे मेरे जो फ्रेंड्स हैं, मेरे यहीं पे मेरे साथ जो काम करते हैं, उसमें रेड्डी हैं, उसमें नायडू हैं, दे आर हायर कास्ट, वो हायर कास्ट हैं, आपके यहाँ के क्षत्रियों के जैसे हैं। तो वैसे ही कम्मा, रेड्डी, बालिजा और वेलमा, इन कास्ट लोगों ने एक सोशियो कल्चर रिफॉर्म शुरू किया था। ठीक है, ये सब गैर ब्राह्मण ऊँची जाति के लोग थे जिन्होंने सामाजिक सांस्कृतिक सुधार के लिए कार्यक्रम शुरू किए। ऑल ऑफ यू अंडरस्टूड? यहां तक बात समझ में आ रहा है? Then it aimed at restructuring the caste system with the upper caste non-Brahmin at the top rather than for its complete. हाँ बिल्कुल, बालियान भी। So, so it aimed at restructuring the caste system with the, with the upper caste non-Brahmins at the top rather than for its complete abolition. हाँ बिल्कुल बिल्कुल, नॉन ब्राह्मण, ये ज्योतिबा फूले ने भी सेम काम किया था, ज्योतिबा फूले ने भी सेम काम किया था, वही काम अक्षिता ये लोग करने वाले हैं। वो जो आत्मसम्मान आंदोलन टाइप ना, राइट, ये सारा काम ये ही, ये लोग, आ, नहीं, आत्मसम्मान आंदोलन तो वही पेरियार का चलाया वाला है जो आपको लास्ट क्लास में मैंने पढ़ाया था। वैसे ही नॉन ब्राह्मण मूवमेंट है ये, क्लियर। जो तमिल का एक पेरियार थे ना, ईवी, ईवी, ईरोड वेंकट रामास्वामी पेरियार, उन्हीं जैसा आत्मसम्मान मूवमेंट इन्होंने भी चलाया है। देखो हुआ क्या था। It aimed at the restructuring the caste system with the upper caste non-Brahmin at the top rather than for its complete abolition. अब ये जो Caste Movement था, ये Caste Movement इसलिए नहीं था कि वर्ण व्यवस्था को खत्म कर दो। हाँ, ईवी रामास्वामी, क्लियर। ये जो Caste Movement है, जो Tripuraneni Ramaswami Chowdary, कई सारे रामास्वामी हैं, सब रामास्वामी को एक में नहीं है। वो ईवी रामास्वामी तमिल का है, ये Tripuraneni Ramaswami ये हमारे आंध्रा के हैं, नाम ही में दिक्कत है, राइट। चलो, वो भी, अ, देवताओं की मूर्तियों को जाकर के जूतों की माला पहना देते थे, ब्राह्मणों का जनेऊ काट देते थे। अरे यार, मतलब कभी भी हिंसा का जवाब हिंसा से नहीं दिया जा सकता है। चलो, so it aimed at restructuring the caste system with the upper caste non-Brahmins at the top rather than for its complete abolition. तो अब इन्होंने जो शुरू किया था, किन्होंने, Tripuraneni Ramaswami Chowdary ने, इन्होंने जो शुरू किया था, ये जो आंदोलन था वो इसलिए नहीं था कि वर्ण व्यवस्था को खत्म कर दो, वो बस ये चाहते थे कि ब्राह्मणों को पीछे कर दो, हम जो है, हम भी, हम ब्राह्मण नहीं हैं लेकिन हम ऊंची जाति हैं तो हमको ऊपर कर दो। क्या चाहते थे ये? ब्राह्मणों को हटा दो, जो ब्राह्मणों को जो सारा चीज, अ, व्यवस्था, मतलब उनको प्रेफरेंसेस मिल रही है, उनको हटा करके हमको ऊपर रखो। समझ रहे हैं आप लोग? ये कास्ट सिस्टम को हटाना, एबोलिश नहीं करना चाहते थे। ये क्या चाहते थे? They wanted that the Brahman should be leaving the top position and they should be acquiring the top position. Clear? वर्ण व्यवस्था में इनको ऊपर रख दिया जाए, इनका मानना यह है। ठीक है, तो वही कह रहा है, it aimed at restructuring the caste system with the upper caste non Brahmin at the top, कि भाई जितने भी अपर कास्ट नॉन ब्राह्मण हैं इनको टॉप पे रख दीजिए, rather than for its complete abolition. ये उसको खत्म नहीं करना चाहते थे, बस चाहते थे कि ये ऊपर हो जाएं। कास्ट सिस्टम के अगेंस्ट नहीं थे। देखो, कास्ट सिस्टम के ये अपने आप को ऊपर रखना चाहते थे। कांति सिंह, दे वांटेड कि रेड्डी को महान कहा जाए, दे वांटेड कि कम्मा, बलिजा, वेलमा को महान कहा जाए। ठीक है, हाँ, और इसकी वजह से कु-, कुछ भी उन्होंने किया तो कुछ फायदा हुआ हमारे Caste Movement को, इसलिए हमने इसको Caste Movement के, अ, साथ रखा है। Whatever action they took, it was, it was good for those, uh, who were Shudra और अनटचेबल्स। ठीक है, चलो, self respect movement by T R Chowdary. अब इसी जो टी आर चौधरी हैं, टी आर चौधरी मतलब Tripuraneni Ramaswami Chowdary, इन्होंने एक मूवमेंट चलाया। क्या मूवमेंट था? स्वाभिमान आंदोलन। स्वाभिमान आंदोलन कौन? ईवी रामास्वामी ने भी चलाया था तमिलनाडु में, पेरियार साहब ने। हर्षी जय हिंद। ठीक है, ईवी रामास्वामी पेरियार ने भी तमिलनाडु में चलाया था आत्म, हाँ ठीक है, ईवी रामास्वामी पेरियार ने भी तमिलनाडु में बिल्कुल यही आत्मसम्मान आंदोलन चलाया था। वही आंदोलन टी आर चौधरी रामास्वामी ने भी चलाया है।
बट ये भी तो वही कर रहे हैं, तो डिफरेंस क्या है आकांक्षा? अब मान लो कि आपने कुछ अपने, आकांक्षा ने अपने फायदे के लिए शुरू की कोई चीजें, क्लियर? जैसे आकांक्षा, मान लो कि आकांक्षा देवरा है, राइट? आकांक्षा ने शुरू किया कि भाई, अ, जो है गुज्जरों के लिए कुछ किया जाए, और चलो और इसके लिए हम जो ब्राह्मण जाति है उनके खिलाफ आवाज उठाएँ। नहीं, ये ब्राह्मण जैसे नहीं, ये क्षत्रिय जैसे हैं। तो आपने जो काम करने शुरू किए, भले अपने फायदे के लिए शुरू किए, लेकिन उससे फायदा अगर छोटी जातियों को हुआ, उससे फायदा अगर महिलाओं को हुआ, तो हम इसको जाति व्यवस्था के आंदोलन के रूप में समझ सकते हैं। आकांक्षा बताइए, यू आंसर हियर। हाँ, इन सबके कॉन्सेप्ट ज्योतिबा फूले, देखो ज्योतिबा फूले पॉजिटिव थे, ज्योतिबा फूले और ईवी रामास्वामी के कॉन्सेप्ट एक जैसे नहीं है। ज्योतिबा फूले मतलब बिल्कुल ही पॉजिटिव दूसरे टाइप के हैं, ईवी रामास्वामी दूसरे टाइप के हैं। हाँ, वेरी गुड आकांक्षा, समझ गई आप? ज्योतिबा फूले तो वो एजुकेशन की बात करते थे, वो कभी ऐसा नहीं कि किसी की पिटाई कर दो जाकर के और ये सब शुरू कर दो, right? He, he was working for the betterment, लेकिन ईवी रामास्वामी थोड़ा उल्टे चले गए। चलो, सो देखो, he challenge the authority of the sacred religious text. अब जो ये टी आर चौधरी आए हैं, व्हाट ही डिड, इन्होंने पवित्र और धार्मिक ग्रंथों के वर्चस्व को चुनौती दी। इन्होंने कहा रामायण बकवास है, इन्होंने कहा वेद बकवास है, इन्होंने कहा शास्त्र बकवास है। क्यों? क्योंकि इनको ऊपर चाहिए। बिल्कुल बिल्कुल आकांक्षा, अ, अ, उनका जो ज्योतिबा फूले इक्वालिटी और वुमेन एजुकेशन के लिए था, कभी भी उन्हों-, उ-, उन्होंने मतलब इस प्रकार के उग्रवादी टाइप के काम नहीं किए थे। हाँ बिल्कुल। तो ही challenge the authority of the sacred religious and text. इनका मानना था कि जितने भी आपके पवित्र धर्म ग्रंथ हैं सब बकवास हैं, राइट? उन्होंने उनके, उनके वर्चस्व को चुनौती दी। हाँ बिल्कुल Kanti Singh. He argued that the religion was responsible for the survival of caste system, which was a handiwork by Aryans. अभी देखो यहाँ पे एक और डिफरेंस है। डिफरेंस क्या है कि इनका जो टी आर चौधरी हैं, इनका मानना था कि जो पूरे साउथ में जो जाति व्यवस्था है, वो जाति व्यवस्था कहाँ से आ रही है? जाति व्यवस्था आ रही है रिलीजियस बुक से, जाति व्यवस्था आ रही है धर्म की वजह से। और धर्म की शुरुआत किसने की है?
राइट। ये तो बेचारे हिंदू ब-, वो कुछ र-, और रहे होंगे, लेकिन जो वैदिक रिलीजन है वो कौन लेके आया है? आर्य लाए हैं। और साउथ वाले तो वो भाई द्रविड़ है, तो वो कहते हैं कि हिंदू धर्म को हमारे ऊपर लाद दिया गया था। टी आर चौधरी का मानना था that the Hindu religion was forced on the Dravidians, जबरदस्ती उनको धर्म पकड़ा दिया गया था, ठीक है, जबरदस्ती उनको धर्म पकड़ा गया, अ, मतलब पकड़ा दिया गया था। तो इनका यही मानना है कि भाई जो जाति व्यवस्था की शुरुआत पूरे हिंदू धर्म में ही है और उसकी वजह, उसकी शुरुआत किसने की है? आर्यों ने की है। ओके चलो अभी और सुनो और आगे क्या करते हैं। सो नहीं, जाति व्यवस्था बुक से नहीं आई है हर्षी। जाति व्यवस्था आर्यों के बुक, आर्यों की किताब ऋग्वेद में वर्ण व्यवस्था है, लेकिन वर्ण व्यवस्था और जाति व्यवस्था में अंतर है। वर्ण का मतलब होता है कि व्हेन, वर्ण मतलब पूरा प्रोफेशन से है। ऋग्वेद में वर्ण व्यवस्था मतलब कि व्हाट प्रोफेशन यू टेक, आप किस प्रकार का कार्य करती हैं उस पे था पूर्व वैदिक काल में। जाति का मतलब जब वर्ण व्यवस्था जन्मगत हो गई तो जाति मतलब जन्म से जो हो, ठीक है। हाँ, आ, साउथ वाले नास्तिक नहीं थे, साउथ वाले तो बहुत आस्तिक थे, राइट। साउथ वाले आप देखो कि जितने भी बड़े-बड़े बहुत अच्छे-अच्छे जो मंदिर हैं मेडिवल टाइम के, एंशिएंट हिस्ट्री में मैंने आपको कितना पढ़ाया है हर्ष, कितने सारे मंदिरों को पढ़ाया है, राइट। तो वो सारे के सारे क्या थे? वो सारे के सारे हिंदू धर्म को मानने वाले थे और एकदम प्रकांड तरीके से, राइट। लेकिन जो बाद के लोग हुए उन्होंने देखा कि समाज में जाति व्यवस्था बहुत बुरी हो गई है, राइट, और उसकी वजह से जो लोग उससे परेशान थे, अब ये टी आर चौधरी उसमें परेशानी वाले नहीं है, क्योंकि इनका जो सेल्फ मूवमेंट है वो किस लिए शुरू हुआ है? उनका है कि ब्राह्मण को हटा दो, हमको ऊपर रख दो, ठीक है। इनका है कि ब्राह्मण को हटाइए, वर्ण व्यवस्था में हमको ऊपर रखिए। तो भाई अब, अब ये नास्तिक ये अप-, अपने टाइप से बात कर रहे हैं। So he stood for the emancipation. देखो इन्होंने कुछ अच्छा कार्य भी किया है। He stood for the emancipation of women and Shudra from the slavery of shastra. इन्होंने क्या किया? शास्त्रों में दिए गए महिलाओं और शूद्रों की दासता से उनके छुटकारे एवं स्वतंत्रता के लिए प्रयास किए।
उत्तर वैदिक काल से ही तो जन्म हुआ जाति व्यवस्था का। बिल्कुल, तो उत्तर वैदिक काल से जाति व्यवस्था का जन्म हुआ तो ये तो मनगढ़ंत है ना हर्षी। उत्तर वैदिक काल में जो भी स्मृतियां लिखी गई हैं, पहले वाली क्या है, पहले वाली हमारी श्रुति है, श्रुति जो ईश्वर से सुन के लिखी गई थी। बाद वाली स्मृति है, स्मृतियों में दिक्कत है, पुराणों में दिक्कत है, बाकी सब में दिक्कत है, तो वो तो मनगढ़ंत है। तो बाद के वाले शास्त्रों को कहो, ऋग्वेद को कैसे आप गलत कह सकती हैं, राइट। चलो, सो शास्त्रों में दिए गए महिलाओं और शूद्रों की दासता से उनको छुटकारे और स्वतंत्रता के लिए ये के लिए इन्होंने प्रयास किए। बिल्कुल इन्होंने प्रयास किए। All of you are understanding? आगे चलें। Then he demanded for non Brahmanization of service. इन्होंने कहा कि अगर जितने भी भाई, पहले क्या होता था, पहले अंग्रेजों ने जो क्या शुरू किया था, अधिकतर जगहों पे जो ऊंचे कास्ट वाले लोग थे, जैसे साउथ इंडिया में सबसे ज्यादा ब्राह्मणों को, सबसे ज्यादा ब्राह्मणों को जॉब दिए जाते थे, क्योंकि अंग्रेजों का भी मानना था that these are the people who actually can, actually they were ब्राह्मण जो है वो जो कहेंगे बाकी लोग मानेंगे, इसलिए अंग्रेज क्या करते थे, they were giving preference to the Brahmins, ब्राह्मणों को वो प्रेफरेंस देते थे। ठीक है, आज के समय में सब लोग आरक्षण की मांग करते हैं ना, अंग्रेजों के समय में उल्टा था, लोग चाहते थे कि उनको, उनको ऊंचे कास्ट में रख दिया जाए। क्यों? क्योंकि ऊंचे कास्ट वालों को ज्यादा जॉब मिलता था। ठीक है, चलो, so he demanded for non Brahmanization of services. उन्होंने सेवाओं के ब्राह्मणीकरण न करने की मांग की। उन्होंने कहा कि भाई जितने भी सरकारी सेवाएं हैं, सरकारी सेवाएं हैं मतलब सर्विस, गवर्नमेंट जॉब्स, जितनी भी सरकारी सेवाएं हैं वहां पर सबको बराबर अधिकार दिए जाएं। सरकारी सेवाओं में या सरकारी सेवाएं सभी जातियों के लिए हों, सभी जातियों के लिए हों।
ठीक है, this movement played a prominent role. हाँ, पु-, पुराने समय में सभी ब्राह्मण सभी क्षत्रिय होना चाहते थे, अभी के समय में क्या होता था, इसीलिए लोग संस्कृतिकरण किए, किए थे। अब ये बताओ, अगर मान लो कि मैं हूण हूं भाई, म-, अभी तो मैंने पुराने समय में हमारे पुरखों ने ब्राह्मणों से कहा कि भाई हम तो वॉरियर हैं, भले विदेशी हैं, शक हैं, हूण हैं, कुषाण हैं, तो और हम शासन करते हैं, हम पावरफुल हैं, तो हमको राजपूत बना दो। और अगर उनको इस समय का पता होता तो वो क्या करते, बोलते कि नहीं यार हमको ये सब मत बनाओ। पहले तो छोटे-छोटे कास्ट वाले लोग क्या बन रहे थे, राजपूतीकरण संस्कृतिकरण हो रहा था, ब्राह्मण भी बन रहे थे लोग। क्लियर? पहले, पहले संस्कृतिकरण होता था। हाँ? अजय, ए, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे, आंध्र प्रदेश में इंटरव्यू हटा दिया है, उसके बारे में बात करेंगे। पहले, पहले संस्कृति संस्कृताइजेशन होता था, अभी संस्कृताइजेशन का उल्टा होता है। अभी लोग कहते हैं मैं तो भाई अब बोल नहीं पाऊंगा ना, तो मैं भी बोलूंगा कि भाई राजपूतों को भी आरक्षण दे दो। क्लियर? सबको दे दो यार, मैं तो कहता हूं राजपूतों को भी आरक्षण दे दो। और, और ten percent E B S, E W S quota तो सबको दे दिया, भले, भले वो जनरल में से ही है, उनको अलग से नहीं दिया है, बट टेन परसेंट उसको भी दे दिया है। क्लियर? मैं तो <clears throat> इस बात का समर्थक हूं, जो भी आर्थिक रूप से पिछड़ा हो, छोटी जाति बड़ी जाति ब्राह्मण कोई भी, सबको दे दो। किस लिए हटाना है? हटाओगे तो झूठ मूठ तुम्हारी कुर्सी जाएगी, सबको दे दो उसी में। <laughs> ठीक है। So this movement played a prominent role in Andhra region for introducing modern education and increasing intercaste interaction such as intercaste marriages etcetera. इस आंदोलन ने क्या किया, पूरे आंध्र प्रदेश में मॉडर्न एजुकेशन की शुरुआत कराई। मॉडर्न एजुकेशन की शुरुआत कराई किन्होंने? Tripuraneni Ramaswami Chowdary का जो आत्मसम्मान आंदोलन था, इसने पूरे आंध्र प्रदेश में आधुनिक शिक्षा की शुरुआत कराई। इंटर मैरिजेस, अंतरजातीय विवाह, चाहे ब्राह्मण हो क्षत्रिय हो, हाँ जैसे ये रेड्डी वेड्डी जितने भी हैं ये सब क्षत्रिय हैं, रेड्डी बेलमा कम्मा वो सब ऊंची जातियां हैं वहां की, ठीक है। तो इन्होंने इंटरकास्ट इंटरैक्शन शुरू कराया, इंटरकास्ट मैरिजेस शुरू कराए। अब हम आते हैं जो इनके किताबों के ऊपर। कश्यप जय हिंद। देखो ये Tripuraneni Ramaswami Chowdary जो थे, इन्होंने शुरू की, ए, ए, इनकी जो महत्वपूर्ण साहित्यिक कृतियां, इंपॉर्टेंट लिटरेरी वर्क्स को आप देखेंगे, उसमें एक किताब है जिसका नाम है कुरुक्षेत्र संग्रामम।
कुरुक्षेत्र संग्रामण में क्या है, he supported the cause of Kauravas in the battle of Mahabharat. देखो क्लास तो स्टार्ट काफी पहले हो गई, आधे घंटे हो गए, ठीक है। ही सपोर्टेड द कॉज, मैंने ग्रुप में, ग्रुप में शेयर किया था, ठीक है। He supported the cause of Kauravas in the battle of Mahabharat. अब ये देखो, सबसे पहली बात अगर हम बात करें कि Tripuraneni Ramaswami Chowdary ये वेदों के खिलाफ थे, ये शास्त्रों के खिलाफ थे। एक्चुअल में ये क्या था कि इन शास्त्रों में, वेदों में जो देवता बनाए गए थे ना, जो गॉड्स, जो गॉड्स बनाए गए थे, ये उनके खिलाफ थे। किसके खिलाफ थे? They were against the gods into the shastras. इन शास्त्रों में देवताओं के खिलाफ थे। तो भाई सभी लोग महाभारत में किसको, किसको मानते हैं? महाभारत में मानते हैं भाई पूरी महाभारत के जो, अ, उंगली पे नचाने वाले हैं कौन है? कृष्णा, <laughs> श्री कृष्ण। तो कृष्ण ईश्वर हैं। तो इनके हिसाब से क्या मानना था कि भाई अब तो ये तो द्रविडियन है तो इनको अगेंस्ट में जाना है। तो बोले भाई ठीक है, तुम पांडवों के साथ हो तो हम कौरवों के साथ रहेंगे। तो इन्होंने जो बुक लिखी है कुरुक्षेत्र संग्रामम, हाँ, आ, अच्छा अक्षिता का प्रश्न है कि if today if somebody is speaking against the, somebody is speaking against the <laughs> God, there will be very hue and cry, तुरंत आंदोलन शुरू हो जाएँगे, दंगे शुरू हो जाएँगे। उस समय जो धर्म था, धर्म में कितने, किस लोगों का प्रभुत्व था? ब्राह्मणों का प्रभुत्व था। अधिकतर लोग दबे हुए थे, अधिकतर लोग भैया दबे हुए थे, तो वो इसीलिए अगेंस्ट में बोलते थे। क्लियर? आपने देखा होगा कि कुछ लोग सोशल मीडिया पे बकवास सिर्फ इसलिए लिखते हैं कि लोग उनको क्या पढ़ा लिखा समझेंगे, मॉडर्न समझेंगे, राइट? कई सारे ऐसे सेलिब्रिटी हैं, they speak against the god, they speak against the majority. क्यों? क्योंकि उनको सेकुलर समझा जाए, उनको लगे कि वेस्टर्न एजुकेटेड हैं, उनके अंदर इक्वालिटी और ये की भावना, ऐसा कुछ नहीं है। दे आर जस्ट हाइपोक्राइट्स। ठीक है भाई, इन, इनको वोट चाहिए था, दे वांटेड रिकॉग्निशन। तो ज्यादा लोगों की आवाज बोलेंगे तब तो होगा। क्लियर? ज्यादा लोगों की आवाज बोलेंगे तब होगा। तो अब ये ज्यादा लोगों की आवाज किसकी बोल रहे थे? ये जो हमारे नॉन ब्राह्मण थे उनकी आवाज बोल रहे थे।
हाँ, अभी देखो कुरुक्षेत्र संग्रामम में जो इन्होंने किताब लिखी है, कुरुक्षेत्र संग्राम में बिल्कुल फेक प्रोपेगेंडा, तो उन्होंने महाभारत के युद्ध में कौरवों के पक्ष में और उनके अधिकार का समर्थन किया। इनके हिसाब से टी आर त्रिपुरी रामास्वामी के हिसाब से, चौधरी के हिसाब से कौरव सही थे। उन्होंने जो द्रौपदी को आ, मतलब क्या नाम है, बड़े आ, उसमें न्यूड करने की कोशिश की, नंगा करने की कोशिश की, वो सही थे। महिला का अपमान किया, वो सही थे। ठीक है, हाँ। देन इन्होंने और भी सबसे बड़ा इनका जो विवादास्पद चीज है वो है शंबुक वध। शंबुक वध है। He told that how Rama, encouraged by Vasisht, killed the Sudra sage Sambuk in the name of preserving the Varnashram Dharma. South में जो रामायण मिलती है उस रामायण में एक अध्याय अलग से जोड़ दिया गया है। वाल्मीकि रामायण में सिर्फ छह अध्याय हैं। कितने हैं? छह कांड हैं। साउथ में जो रामायण है उसमें सात कांड कर दिए गए और लिखा गया कि वाल्मीकि ने किया है। ठीक है, सुनो क्या लिखा इन्होंने इस रामायण में। उन्होंने क्या लिखा कि भाई ऋषि वशिष्ठ जो थे, ऋषि वशिष्ठ, उन्होंने राम को चढ़ा दिया है। राम को चढ़ाया और उसके बाद से पता कराया गया कि कौन सा शूद्र, कौन सा शूद्र जो है वो तपस्या कर रहा है। तो राम ने पाया कि शंबुक नामक एक शूद्र है जो घोर तपस्या कर रहा है। ठीक है, राम ने उसका गर्दन कटवा दिया था। शंबुक वध इन्होंने एक बुक लिखी है, उसमें यह कहानी लिखी है, शंबुक वध। ठीक है, शंबुक वध। और ये कहानी ये किसने लिखी है मैं आपको बता देता हूं। शंबुक वध के बारे में ये पूरी की पूरी, एक मिनट, ये पूरी की पूरी कहानी को लिखने वाले कौन है? इसके शंबुक की हत्या, शंबुक की हत्या ये हिंदी में लिखने वाले हैं कौन? नरेंद्र कोहली। नरेंद्र कोहली। टी आर चौधरी ने लिखा है शंबुक वध। अब इसमें क्या है? ठीक है, तो इसमें क्या है शंबुक वध में?
बट सर राम जी ने आ, बिल्कुल बिल्कुल यही बात मैं हर्षी वही बोलूँगा। शंबुक वध में व्हाट ही हैज रिटन, तो शंबुक वध की स्टोरी आपको थोड़ा सा बताता हूँ कि इन्होंने क्या लिखने की कोशिश की है। इसमें लिखा गया है कि राम भाई, राम लंका से जीत के आ गए। लंका से जीत के आने के बाद से उन्होंने अपना शासन शुरू कर दिया। अचानक से एक दिन एक ब्राह्मण अपने बेटे को लेकर के पहुँचा राम के सामने कि प्रभु श्री राम, मेरा बेटा मर गया है। तो उस समय वो राम कब थे? त्रेता में थे। सतयुग, सतयुग के बाद त्रेता। तो राम के सामने जब राम, मतलब उस समय में बहुत कम होता था कि अगर कोई नॉर्मल आदमी है तो हमेशा बूढ़ा आदमी पहले मरता था। अब भाई उस पर विचार होने लगा। इन्होंने जो बुक लिखी है उसके हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। उस पर विचार हुआ कि यार कैसे ये बच्चा कैसे मर गया, ठीक है। तो उन्होंने वशिष्ठ से पूछा। वशिष्ठ ने तुरंत ही अपने मंत्र पढ़े और मंत्र पढ़ने के बाद से वशिष्ठ ने बताया कि कहीं बहुत दूर आपके राज्य में ही कोई शूद्र जो है वो तपस्या कर रहा है, और वो जो शूद्र तपस्या कर रहा है जो कि नहीं होना चाहिए शास्त्रों के हिसाब से, और उसकी वजह से ये, ये इस पाप की वजह से, टॉपिक क्या है? टॉपिक है Caste Movement, ठीक है, Non-Brahmin Movement. सो वो जो शूद्र तपस्या कर रहा है और उसके तपस्या करने की वजह से यह एक पाप है, और पाप की वजह से इस बूढ़े की हत्या हो गई है, इस बच्चे की हत्या हो गई है, ठीक है। अब राम ने भाई पता लगाया तो ये शंबुक वध में लिखते हैं कि राम जो है किसमें बैठ के गए? राम बैठ के गए हैं भैया पुष्पक विमान में। एंड पता लगाया है तो देखा कि भाई एक महात्मा यज्ञ कर, मतलब अपना तपस्या कर रहा है। राम उसके पास पहुँचे, वशिष्ठ पहुँचे, उनसे पूछा कि तुम कौन हो? उसने बताया शंबुक हो। राम ने पूछा क्या जाति है? तो उसने बताया मैं शूद्र हूँ। और वशिष्ठ के कहने पर राम ने उसका गर्दन काट दिया। ठीक है सालू, मैं नटशेल कर दूँगा। वशिष्ठ के कहने पर राम ने उसकी गर्दन काट दी, ह-, उसकी हत्या कर दी। अब सोचो इतना बड़ा <laughs> प्रोपेगेंडा क्या हो सकता है। राम जिन्होंने शबरी के जूठे बेर खाए, महर्षि वाल्मीकि उनके यहाँ उनकी पत्नी और उनके बच्चे पले बढ़े, वाल्मीकि ने पूरी रामायण लिखी, वो सभी शूद्र थे, वो सभी शूद्र थे।
अरे वो जियोलॉजिकल टाइम स्केल में किसी भी पीरियड में नहीं है, राइट? वो, वो that's a reality and that's this is religion. Reality and religion में बहुत, अ, बड़ा फर्क होता है, ठीक है। मतलब वशिष्ठ जी ने भी कहा यदि कोई शूद्र यज्ञ कर रहा है तो गलत है। हाँ, इन शंबुकवध Tripuraneni Ramaswami Chowdary की वजह से, क्यों? क्योंकि इनको ब्राह्मणों से नीचे रखा गया था। ये समाज से वर्ण व्यवस्था को हटाना नहीं चाहते थे, ये चाहते थे कि जो कम्मा रेड्डी, हाँ, और कम्मा रेड्डी और कौन है भाई, कम्मा रेड्डी और बलीजा वेल्मा, जो भी नॉन क्षत्रिय, नॉन क्षत्रिय जो जातियाँ हैं उनको ब्राह्मणों से ऊपर रख दो, वर्ण व्यवस्था रहने दो, हमको ऊपर कर दो, नहीं नहीं तो हम गाली देंगे, ठीक है। हंगामा क्यों नहीं हुआ? क्योंकि उस समय ब्राह्मणों की संख्या वहाँ पे कम थी। <laughs> हाँ, अब, अब Harsh Jain, this story is in Sambukvadh. अब क्या हुआ कि उन्होंने they have edited the Ramayana also. मैं अगले पेज पे ले आया हूँ। विवाह विधि सुनो, तो शंबुकवध की कहानी हो गई। Then विवाह विधि, विवाह विधि की अगर हम बात करें, सो ही स्टार्टेड। अब देखो भाई, मैं किसी भी तरीके से हिंदू धर्म को डिफेंड नहीं कर रहा हूँ, क्लियर? क्यों? क्योंकि मैं आपको बिल्कुल ही न्यूट्रल पढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। बट अगर कोई व्यक्ति वर्ण व्यवस्था को हटाना चाहता है तो जस्ट रिमूव इट, तुमको ऊपर नहीं रखना है। और अगर तुम खुद से ऊपर जाना चाहते हो, इसका मतलब तुम हाइपोक्राइट हो, इसका मतलब कि तुम हाइपोक्राइट हो, ठीक है। हाँ, मैं इनका इज्जत इसलिए करता हूँ और इनके बारे में पढ़ा इसलिए रहा हूँ क्योंकि इनकी वजह से समाज में शूद्रों को फायदा हुआ, महिलाओं को फायदा हुआ। समझ रहे हैं आप लोग? हाँ, तो अब हम बात करेंगे विवाह विधि। Through this he brought reform in the system of traditional marriage. इन्होंने क्या किया भाई कि एक नई विवाह विधि चलाई, ठीक है, नई विवाह विधि चलाई कि भाई पुराने तरीके से ब्राह्मण इसमें विवाह नहीं कराएँगे, कौन कराएँगे? तो ये भाई ये जो खुद थे ये कम्मा जाति के थे, ये जो खुद हैं, ये जो खुद थे ये कम्मा जाति के थे। तो इनका मानना था कि भाई कम्मा के ही जो, अ, पुजारी होंगे वही विवाह कराएँगे, कम्मा वाले कम्मा का विवाह करा लें।
अब शंबुक वध को मैं थोड़ा सा इसके ऊपर बात कर लेते हैं। देखो रामायण के सातवें कांड में ध्यान दो, और ये सातवें कांड आपको रामायण हर एक जगह पे नहीं मिलेगी। रामायण दो प्रकार की है, एक है वाल्मीकि रामायण और दूसरी है रामचरितमानस। हाँ, मैं अभी बता रहा हूं महिलाओं का कैसे अच्छा किया इन्होंने। सो, अ, अ, दो प्रकार की एक रामायण है, एक रामायण है वाल्मीकि रामायण और दूसरी है हमारी रामचरितमानस। ठीक है, अब जो वाल्मीकि रामायण में है, वाल्मीकि रामायण में वाल्मीकि को पता था, वाल्मीकि को पता था कि मेरी रामायण में लोग मिक्सअप मारेंगे, इसीलिए वाल्मीकि ने बालकांड के, वाल्मीकि रामायण के बालकांड में वाल्मीकि ने लिख दिया, एक श्लोक लिख दिया। क्या श्लोक था? चतुर्विश सहस्त्राणि श्लोकाना मुक्तिवानिर्ष तथा सर्गस्थानम पंच शत कंडाणी तथोतरम। इसका मतलब है कि उन्होंने लिखा कि जो मैं रामायण लिख रहा हूं भाई, उसमें चौबीस हजार श्लोक हैं, पांच सौ सर्ग हैं एंड छह कांड हैं। कितने हैं? चौबीस हजार श्लोक, पांच सौ सर्ग और छह कांड। उन्होंने पहले ही अंदर धीरे से डाल दिया है बालकांड में, अब जिसने बाद में जोड़ा उसको पता नहीं है। छह कांड है। अब यहां पे जो शंबुक वध की कहानी जो जोड़ी गई है साउथ में, जो आप पढ़ते हो, वो किसमें जोड़ी गई है? हाँ, सर्ग एंड कांड का मतलब, कांड इज मतलब पूरे रामायण को जो वाल्मीकि ने लिखी है, ठीक है, पूरे पूरे आ, मैं क्या बोल रहा था, बात भूल गया। हाँ, सर्ग और कांड क्या है? पूरी जो रामायण की घटना है वो रामायण की घटना को इवेंट्स में, जैसे राम जो है जब बचपन में चारों भाई छोटे छोटे थे तो बाल कांड है, राइट। उसके बाद से फिर जो आप अलग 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 कई सारे कांड हैं, बाल कांड है, उसके बाद वानप्रस्थ जाएंगे वो कांड है, राइट। उसके बाद से राम किष्किंधा में गए, किष्किंधा कांड है, ठीक है, बाल कांड, अयोध्या कांड, किष्किंधा कांड, सुंदर कांड। तो इस प्रकार से कितने कांड हैं? छह कांड हैं। अब वो छह कांडों में कितने हैं? लगभग पांच सौ छोटे छोटे, जैसे नहीं, छह कांड में छोटी छोटी पांच सौ स्टोरीज हैं, पांच सौ टुकड़े हैं, और उसमें एक एक श्लोक जो है वो चौबीस, मतलब ऐसे चौबीस हजार श्लोक है। हर्ष, क्लियर है? अब ये देखो कि बेचारे वाल्मीकि ने क्या किया, वाल्मीकि ने लिखा क्या, उन्होंने एकदम मंत्र से बालकांड में 4/2 में उन्होंने यह बात लिख दी, ही हैज रिटन कि मैं जो लिख रहा हूं, जो रामायण में ये बुक लिख रहा हूं, इस रामायण में कितने कांड होंगे? 24,000 श्लोक होंगे, 500 सर्ग होंगे, 6 कांड हैं। जिसने जोड़ा, जिसने जोड़ा उसने ध्यान नहीं दिया। क्या किया भाई? जिसने जोड़ा उसने ध्यान नहीं दिया और उसने क्या किया, धीरे से सातवां कांड लगा दिया। मतलब आज की रामायण में कितने कांड हो गए? आज की रामायण में 25,000 श्लोक, 658 सर्ग और 7 कांड हो गए। इससे क्या साबित होता है कि सातवां कांड वाल्मीकि ने नहीं जोड़ा, नहीं जोड़ा, ठीक है। जिसने भी जोड़ा उसने क्या किया, राम को बदनाम करने की कोशिश की। क्यों भैया? जो राम जो है सबरी के जूठे बेर खा सकते हैं, वाल्मीकि के सामने अपना सर झुका सकते हैं, वाल्मीकि खुद ही शूद्र थे, ठीक है, वाल्मीकि खुद ही शूद्र थे। तो ये तो हिंदू धर्म की खासियत है कि हम अपने धर्म के बारे में कई सारे लोग हैं कुछ भी कहते हैं, but we accept it, no problem. अगर हम भी गर्दन काट रहे होते तो शायद लोग नहीं कहते, दूसरे जगह के बारे में लोग बोल दिए जाते तो चार्ली हिब्रू बना दिए जाते, ठीक है। चलो खैर कोई बात नहीं, no problem, let him speak. आप देखो कि जो शंबुक वध इन्होंने लिखा, तो इसमें इन्होंने लिखा कि भाई जो वर्णाश्रम धर्म है, यानी कि शंबुक वध इन्होंने ऐसे नहीं लिखा हर्ष, रामायण में भी सातवां कांड जोड़ दिया गया है। प्रीवियस ईयर में ऐसे एक भी क्वेश्चन नहीं देखे हैं, आते हैं क्या एग्जाम में? कश्यप, ये क्वेश्चन थोड़े ना आएगा, ये तो मैं आपको समझाने के लिए लाया हूं, लेकिन इनके बारे में आ सकता है, Tripuraneni Ramaswami Chowdary के बारे में कि भाई जो उन्होंने जातिगत व्यवस्था चलाई उसका क्या-क्या मतलब थीम था, किस-किस प्रकार के हुए। आप मेंस के क्वेश्चंस देखे हैं? बताइए कश्यप, मेंस के क्वेश्चन मेरे हिसाब से आपने नहीं देखे हैं, तो इस प्रकार के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि Tripuraneni Ramaswamy भाई कहां से संबंधित हैं, उनके आत्मसम्मान मूवमेंट के बारे में बताइए कुछ, ठीक है।
क्योंकि आपने जो भी देखा है वो प्री वाला हिस्सा देखा है। You have not seen GS one. GS one के कई सालों के देखिए, क्या उसमें, आ, आपके जाति आंदोलन के बारे में नहीं दिया है कि जो गैर ब्राह्मण आंदोलन हुए थे या किस प्रकार के थे हमारे देश में। कोई डायरेक्ट क्वेश्चन थोड़े ना पूछ देगा, ये पूछ देगा कि जातीय आंदोलन आजकल समाज में बहुत गहरी खाई दिखती है, राइट, जिससे कई सारी जातियाँ जो हैं, ये जातिगत आंदोलन आज भी करने में हमें कई जगह पे आंदोलनों में या जातियों के बीच संघर्ष दिखाई देता है। इसकी, इसके बारे में क्या कभी इतिहास में आपने पढ़ा है? हंड्रेड परसेंट आ जाएगा। डायरेक्ट थोड़े ना क्वेश्चन पूछेगा, साउथ में बताइए, नॉर्थ में बताइए, इस, इस प्रकार के क्वेश्चन पूछेंगे। चलो अब आप बात नहीं समझ रहे हैं, मैंने रामायण या कांड से संबंधित नहीं बताया, मैंने बस आपको ये सिर्फ देखो, this is the extra page which I have added. What I wanted to show you that this Tripuraneni Ramaswami Chowdary, he was, means whatever the movement he started, right, Atmasamman movement he started, in that movement what he did. जैसे पेरियार के बारे में बताया, भाई देवताओं को, देवताओं को चप्पल मारते थे, ब्राह्मणों का जनेऊ काट देते थे, तो इसका मैं बस शंबुक वध को बता रहा हूँ आपको। I am just telling you about the Shambuk Vadh. तो मेरा ये नेक्स्ट पेज जोड़ने का ये मतलब नहीं था, सिर्फ ये मतलब है कि ऐसा ना हो कि शंबुक वध को आप लोग सही मान लो। समझ रहे हो आपको क्यों? क्योंकि जसवंत सर ने पढ़ाया है कि शंबुक वध रामायण में है और शंबुक वध जो है इन्होंने लिखा है, कई सारे तुरंत लिखने लगेंगे जाके। I am just trying to clarify you the things. आपको मैं क्लियर करने की कोशिश कर रहा हूँ कि शंबुक वध इन्होंने लिखा है, शंबुक वध में ऐसा है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ ऐसा नहीं है। चलो नेक्स्ट हम जानेंगे वोकालिग और लिंगायत के बारे में। So this man, this man अभी तक जो आपने पढ़ा वो किससे संबंधित था? Tripuraneni Ramaswami Chowdary से संबंधित था। कहाँ पे हुआ था? आंध्र प्रदेश में हुआ था। अब जो हम पढ़ेंगे वो हम पढ़ेंगे वोकालिग और लिंगायत के बारे में पढ़ेंगे। वोकालिग और Lingayat. What were the key objectives in the self respect movement? Very good Akanksha, GS paper 1 में है 100%। Critically evaluate the success of these movements.
तो आप उसमें तीन चार एग्जाम्पल साउथ के जोड़ दो, तीन चार आप, आप उसमें अच्छे मूवमेंट्स में तो ज्योतिबा फूले का नाम डाल दो, उसके बाद साउथ में तमिल में वेरियार, वो क्या नाम है, पेरियार का नाम डाल दो, ईवी, ईवी पेरियार का, रामास्वामी का, इनका डाल दो, वोकालिक लिंगायत डाल दो, ये सारे तो हैं। बट मैं ये कांड ये थोड़ा ना बोला कि तुम आप उसमें कांड जोड़ दीजिए, छह कांड, ये कांड, वो कांड है, राइट। चलिए बात करते हैं वोकालिक और लिंगायत की। वोकालिक और लिंगायत कर्नाटक से संबंधित है भाई। अब देखो, Non-Brahmin Movement कर्नाटक में शुरू हुआ है इन वोकालिक और लिंगायत की स्थापना से। लिंगायत वाले जो हैं वो यूजुअली आपके शिव को मानते हैं, लेकिन उनके पूजा पाठ के तरीके ऐसे हैं ना कि उनको हिंदू धर्म से बाहर रखा जाता है। ये वो खुद से अपने आप को बाहर रखते हैं। They do not consider themselves Hindus. वो हिंदू धर्म से खुद से, खुद को अपने से अलग मानते हैं। कई बार आपके, अ, नए नए, अ, इसमें भी करंट अफेयर्स में भी इस प्रकार के लिंगायत वगैरह के बारे में बातें चर्चा होती रहती है कभी-कभी, ठीक है। तो कर्नाटक में वोकालिक और लिंगायत की वजह से Non-Brahmin Movement शुरू हुआ था। Delegation of non Brahmin leaders, हाँ न्यूज में भी रहते हैं, तो delegation of non Brahmin leaders met the Maharaja of Mysore to register their protest against the caste based discrimination. अब ये क्या हुआ कि कई सारे, कई सारे नॉन ब्राह्मण लीडर्स जो ब्राह्मण नहीं थे, गैर ब्राह्मण नेताओं का एक प्रतिनिधिमंडल, एक पूरा डेलीगेशन, कई सारे ग्रुप बनाए और कहां पे गए, मैसूर के महाराज के पास गए और उनसे कहा, बिल्कुल, सो उनसे क्या बात कही, उनसे कहा कि भाई महाराज हम जो हैं ब्राह्मणों के खिलाफ हैं, कि आप देखिए कि ब्राह्मणों को हर एक जगहों पे फायदा दिया जाता है, एजुकेशन में फायदा दिया जाता है, उनको सर्विसेज में फायदा दिया जाता है, क्योंकि अंग्रेजों के टाइम में जितनी भी ऊंची जातियां होती थी, विशेषकर ब्राह्मण, उनको नौकरियों में रखा जाता था। Because English knew the nerve of the Indian society, उनको पता था कि ब्राह्मण के समझाने पे लोग समझ जाएंगे, तो ब्राह्मण को जॉब दे दो, ब्राह्मण को फेवर में कर लो, तो ब्राह्मण जब बाकी लोगों को समझाएंगे तो अंग्रेजों की बात लोगों तक समझा देंगे। तो अधिकतर 1857 के बाद जो जॉब हुए उसमें अधिकतर संख्या किसकी थी? ब्राह्मणों की थी, क्षत्रियों की थी। क्लियर है? सो अभी साउथ इंडिया में क्या हुआ कि कई सारे नॉन ब्राह्मण लीडर इकट्ठा हुए हैं और गए हैं किसके पास? महाराजा ऑफ मैसूर के पास, कर्नाटक से संबंधित है भाई, क्योंकि उस समय कर्नाटक तो दूसरा हिस्सा था, उस समय यह मैसूर था।
ठीक है, तो मैसूर के महाराज के पास गए और मैसूर के महाराज के पास जाने के बाद कब गए ये? ये गए हैं भैया 1918 में, 1918 में। मैसूर के महाराज के पास गए और जाकर के उनसे कहा कि महाराज, कास्ट बेस्ड डिस्क्रिमिनेशन जो है, ब्राह्मणों को ही आप जॉब देते हैं, ये सब जॉब हो मतलब बाकियों को भी मिलना चाहिए, इस सबको कम किया जाना चाहिए। अब उसी समय एक अंग्रेज थे जिनका नाम था sir Leslie Miller. Sir Leslie Miller, ये कौन थे भाई? Sir Leslie Miller. Sir Leslie Miller जो थे ये थे गवर्नमेंट ऑफिशियल थे, गवर्नमेंट ऑफिशियल, ठीक है, government official in the Madras presidency. Madras जो प्रेसिडेंसी थी ना, उसके सरकारी, सरकारी व्यक्ति थे एक। साथ ही मद्रास प्रेसिडेंसी के अलावा he was also working into the, also worked in the court of, court of Maharaja of Mysore. Maharaja of Mysore के भी कोर्ट में काम करते थे ये, ठीक है। तो जैसे ही गैर ब्राह्मण जो प्रतिनिधि मंडल था, a delegation was made, all the people went to the Maharaja of Mysore and told that in the services the Brahmins are given preferences. So the Raja thought of and then asked this man, Sir Leslie Miller, okay, you come. तो ये already he was working with the Madras Presidency and he was also working into the court of Maharaja of Mysore. आ, ये सब मास्टर फाइल होगा क्या जो आपने सेंड की थी? वो मास्टर फाइल ही है आकांक्षा, जो मैं आपको हिंदी में भेजा हूं वो सब मास्टर फाइल ही है और वो हिंदी में ही है, क्लियर। उसके अलावा मेरे पास कई सारे सोर्सेज हैं, वो मास्टर फाइल है जो मैंने आपको भेजा है ऑप्शनल के लिए, ठीक है। चलो, तो उसको बुक से मिला, उसमें कुछ गलतियां भी हैं, उसको बुक बुक से मिला उला के पढ़िएगा अच्छे तरीके से, ठीक है। तो अब देखो, अब इन्होंने this Maharaja of Mysore in 1918, 1918 में इन्होंने क्या किया, सर लेस्ले मिलर कमेटी बनाई।
सर लेस्ले मिलर समिति बनाई। And on the recommendation of Miller committee the government passed an order for an equitable communal representation into the public service. अब भाई ये जो मिलर कमेटी बनी, लेस्ले मिलर की, ये जो समिति बनी, इसने कुछ दिनों के बाद इस बात की सिफारिश की, रिकमेंड किया कि भाई जन सेवा में जितनी भी पब्लिक सर्विसेज हैं उन सारों में क्या होना चाहिए। मैसूर की मैं बात बता रहा हूं कि उसने कहा कि भाई हर एक जगह पे सबका, सबको प्रेफरेंस दी जानी चाहिए, ठीक है, कि इक्विटेबल कम्युनल रिप्रेजेंटेशन मतलब कि इक्विटेबल होना चाहिए। जैसे अगर ब्राह्मणों की संख्या 10 है, अगर कुल 100 जॉब है तो 10 जॉब ब्राह्मणों को होना चाहिए। अगर नॉन ब्राह्मण की संख्या मान लो उसमें इस जाति की संख्या 40 है, राइट, तो उसी के हिसाब से होने चाहिए। तो ये किया वोल्का और लिंगायत, ये संबंधित है हमारे कर्नाटक से। सो इज इट क्लियर, बताइए। पहला आपने आंध्रा के बारे में पढ़ा, इक्वालिटी की बात बोल गए। देखो इक्वालिटी और इक्विटेबल, इक्वल और इक्विटेबल में अंतर होता है। इक्वल और इक्विटेबल में अंतर होता है। इक्वल का मतलब क्या होता है, मान लो आपको सबको पता है इक्विटेबल क्या है। चलो हम 4 लोग हैं, 5 लोग, अंशिका, कश्यप, कांति सिंह, हर्ष जैन और यशवंत। कितने लोग हो गए भैया? 5 लोग हो गए। 5 लोगों में इक्वल का मतलब क्या है कि 5 रुपया हो तो भाई 1 रुपया यशवंत लेंगे, 1 रुपया कश्यप को दे दो, 1 रुपया हर्ष को दे दो, 1 रुपया कांति को दे दो और 1 रुपया अंशिका को दे दो। अब मान लो कि इसमें, इसमें 1-2 ऐसे हैं, हाँ बिल्कुल कांग्रेस के, हाँ कांग्रेस भी आ चुकी थी, लेकिन ये, ये स्पेसिफिक प्लेसेस से संबंधित थे। तो इक्विटेबल का मतलब, इक्वल का मतलब हुआ कि सबको बराबर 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 दे देना। इक्विटेबल का मतलब हुआ, मान लो कि जसवंत सर ने 5 लोगों का काम है और 5 लोगों के काम में जसवंत सर ने, अ, अकेले 40% काम है, 40% अके-, अकेले जसवंत सर ने काम किया है, यानी कि जसवंत सर को कितना मिलना चाहिए? जसवंत सर को 2 रुपए मिलने चाहिए, बाकी 3 रुपए में आप 4 को देना चाहिए। तो आपके काम के हिसाब से जब आपको पैसे दिए जाएं या कोई सीट दिया जाए उसको कहेंगे इक्विटेबल। समझ रहे हैं आप लोग? इक्वल में इक्विटेबल में अंतर है।
मान लो हर्षी जो है, अ, अंशिका काम ही नहीं कर रही है तो उसको पैसा दिया जाना चाहिए। क्यों? इक्वल होगा तो एक रुपया इसे पा जाएगी, लेकिन इक्विटेबल होगा तो मालूम चला कि भाई उसको देना चाहिए तो उसको नहीं मिलेगा। चलो लास्ट हम देखते हैं श्री नारायण गुरु। हाँ, इक्वल में सबको बराबर, इक्विटेबल में काम के हिसाब से। क्लियर? चलो लास्ट हम देखते हैं श्री नारायण गुरु के बारे में। श्री नारायण गुरु 1854-1928, ठीक है। श्री नारायण गुरु 1854 से 1928, एसएनडीपी प्रोग्राम ये केरला से संबंधित है। पहला आपने आंध्र प्रदेश के बारे में पढ़ा, हाँ आ, नहीं, उसको बराबर से अधिक नहीं कहते हैं, उसको कहते हैं कार्य के हिसाब से। श्री नारायण गुरु 1854 से 1928 तक थे। इन्होंने एक प्रोग्राम चलाया जिसका नाम है एसएनडीपी प्रोग्राम। अब देखो, ही वॉज फ्रॉम केरल, ठीक है, और ये जो केरल से थे और इनकी जाति थी, श्री नारायण गुरु की जो जाति थी वो कौन सी जाति थी? वो जाति थी इजवा कास्ट थी। ये इजवा जाति से संबंधित थे और इजवा जो जाति थी उसको केरल में क्या कहा जाता था कि यह एक इजवा जो जाति है वो क्या थी? यह एक अनटचेबल जाति थी। तो Shri Narayan Guru was leader of Ezhava caste, right? मतलब इजवा जाति के, इजवा जाति के नेता थे ये श्री नारायण गुरु। इन्होंने क्या किया, 1903 में ही एस्टेब्लिश्ड, 1903 में इन्होंने एस्टेब्लिश किया श्री नारायण धर्म परिपालन। क्या एस्टेब्लिश किया? श्री नारायण धर्म परिपालन योगम इन 1903। और इसी को हम कहते हैं S N D P, we call it S N D P, इसे हम एस एन डी पी कहते हैं। अच्छा, इनका श्री नारायण गुरु का नाम क्या था? इसका नाम था, he was also called the name of Nanu. इनको नानू भी कहते हैं, उन्हें नानू के नाम से भी पुकारा जाता था, ठीक है। उसके बाद इन्होंने क्या किया, ही लेफ्ट हिज होम, उन्होंने घर छोड़ दिया, एंड ही बिकेम ए परिवर्जक।
ठीक है, एस एन डी पी, हाँ, नानू मतलब नाना जी, जो भी नाम हो मतलब इनका नाम था। क्लियर है? सो अब देखो, ही लेफ्ट हिज होम, जब वो छोटे थे तभी उन्होंने क्या किया, उन्होंने अपना घर छोड़ दिया। एंड ही बिकेम अ परिव्रजक, परिव्रजक हो गए। परिव्रजक मतलब क्या? One who wanders from place to place in quest of truth. जैसे आपने देखा ना था ना कि बुद्ध, बुद्ध ने घर द्वार छोड़ दिया, जगह जगह पे घूमे, किस लिए? ज्ञान की खोज में। महावीर, महावीर ने भी अपना घर द्वार छोड़ दिया, वो भी ज्ञान की खोज में घूमे। वैसे ही ये हमारे Shri Narayan Guru ने, जो कि एक अछूत जाति से थे, इन्होंने भी अपना घर द्वार छोड़ दिया और ये भी, ये भी सत्य की खोज में निकले। ठीक है, इसलिए इनको परिव्रजक कहा गया है। He got enlightened in Pillath Dham cave at the top of Maruthwamala hills. उसके बाद क्या हुए कि वो मरुथमाला पहाड़ियों के चोटी पर कोई पिल्ठा धाम है, पिल्ठा धाम, वहां पे तपस्या कर रहे थे, वहां पे जाकर के इनको आत्मज्ञान मिला। लाइक बुद्ध को भी कि इनलाइटमेंट मिला था। जब बुद्ध को इनलाइटमेंट मिला तो वो क्या हो गए, बुद्ध, वो खुद तब जाके वो बुद्ध हुए। वैसे ही किसकी प्राप्ति हुई, आ, मतलब बौद्ध धर्म में उसको निर्वाण कहते हैं, निर्वाण मिला बुद्ध को। जैन धर्म में उसको कैवल्य कहते हैं। और इनको वैसे ही पिल्लट धाम में जाकर के मरुथवामा हिल्स में इनको भाई अपना ज्ञान मिला। देन अब वो आए वहां से, जब ज्ञानवान मिल गया, then he came. The Arippuram Shri Narayan Guru Dharma Paripalan Yogam was registered. उसके बाद से उन्होंने एक कंपनी खोली, उसका रजिस्ट्रेशन कराया। अंग्रेजों के, अंग्रेजों का जो इंडिया कंपनी एक्ट था, ज्ञान कैसे मिला? देखो, आप एक्सरसाइज करती हैं अंशिका, योग वोग करती हो, राइट? योग वगैरह जब करोगी, मेडिटेशन योगा करोगी, तो धीरे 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 आपको लगेगा कि मन शांत हो रहा है। तो ये है, आपको अंदरूनी शांति मिलेगी। जब आप लगेगा कि ये सब बकवास है, माता पिता पढ़ाई लिखाई क्या पढ़ रहे हैं, क्यों आईएएस बनना है, तो घर छोड़ देना किसी दिन सत्य की खोज में।
तब जाकर के जब अच्छे से मेडिटेशन करोगी आप, राइट, कि भाई what is the reality of the life, क्या रियलिटी ऑफ द लाइफ है कि भाई आईएएस बन करके पैसा कमाया जाए, खूब पैसा पीट के रख दिया जाए, तो फिर, फिर आईएएस बनने की क्या जरूरत है जब पीट ही के रखना है पैसा, तो दुकान खोल लो कोई। हाँ, तो जब होता क्या है कि when, when you are totally meditating, तब आपको पता चलता है कि बाकी सारी चीजें बेकार हैं। तब आपको जब एकदम शांति जगह पे जाकर के तपस्या आप करोगी तो आपको ज्ञान की प्राप्ति हो जाएगी, उसी को ज्ञान कहते हैं। वैसा ही ज्ञान इनको मिला था। हाँ ठीक है। सो अरुवु, अरुविपुरम श्री नारायण गुरु धर्म परिपालन योगम, शॉर्ट में इसको एसएनडीपी, एसएनडीपी याद रखना है। एसएनडीपी को इन्होंने रजिस्टर कराया, रजिस्टर कराया 1903 में, 1903 में इन्होंने रजिस्ट्रेशन कराया, ठीक है, with Narayan Guru as its permanent chairman, और खुद जो है इसके परमानेंट चेयरमैन बने। और एक और व्यक्ति थे जिनका नाम था कुमारन अशान, वो जनरल सेक्रेटरी बने। ज्ञान के बाद बिजनेस किया। हाँ देखो भाई, अब इन्होंने एक्चुअली इनको ज्ञान क्या मिला, ज्ञान मतलब भाई कुछ जो लोग हैं अछूत हैं, उनको, उनको उनके अधिकार दिलाना है, ये ज्ञान इनको मिला था। तो इन्होंने अपनी कंपनी बनाई और कंपनी बनाने के बाद से, हाँ कंपनी बनाने के बाद से उसके चेयरमैन बने, और जो कुमार अशान थे उसके जनरल सेक्रेटरी बने, उस कंपनी के महासचिव बने। देन व्हाट हैज हैपेंड, अब ये जो एसएनडीपी बनी, एसएनडीपी जो प्रोग्राम चला, किस लिए, क्या-क्या इसके एम थे, let's have a look at it. इसके लक्ष्य थे to give up the practice of untouchability, भाई समाज से छुआछूत की प्रथा को खत्म कर दिया जाए। देखो सच में ज्ञान मिला है इस व्यक्ति को, बेफालतू की बात नहीं कर रहे हैं, राइट, शंबुक बध और पता नहीं क्या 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 क्या, लोगों को जूते से मार नहीं रहे हैं, देवताओं को रामायण नहीं जला रहे हैं, क्या कर रहे हैं, छुआछूत की प्रथा को समाप्त किया जाए। To build temples which would be open to all caste. पुराने वाले ईवी स्वामी क्या करते थे, इसके पहले वाले जिनके बारे में पढ़ा वो क्या करते थे, वो पूजा ही नहीं करते थे। ये इन्होंने मंदिरों का निर्माण कराया और कहा कि सभी जातियों के लिए खोला जाए। To build temples which would be open to all caste, ऐसे मंदिर बनाओ जहाँ सभी लोग आगे पूजा करें, ईश्वर से सभी मिले। Then Narayan Guru had openly criticized the Congress for its lip service towards lower caste.
नारायण गुरु ने कांग्रेस को लिप सर्विस, लिप सर्विस क्या होती है? कभी आप नेताजी के पास, जो आपके यहाँ के एमएलए एमपी हैं, उनके पास जाइए कि महाराज कि सर हमारे कॉलोनी में रोड बड़ा खराब है, बरसात के दिन में इतना पानी लग जाता है, ठीक है, बिल्कुल। तो जब आप उस नेताजी के पास कभी जाते हैं, वैसे एक्चुअली आप, मैं ये एग्जाम्पल मुझे नहीं देना चाहिए, ठीक है, क्यों? बिकॉज व्हाट वी बिलीव, क्यों आप लोग यूपीएससी पास करके जिस सिस्टम में जा रहे हो और क्वेश्चन पूछा जाए तो वहां पे आपको राजनेताओं को गाली नहीं देनी है, राइट, उल्टा पुल्टा बात नहीं करना है। बट फिर भी मैं आपको बता रहा हूं, एक एग्जाम्पल देता हूं कि मान लो कि कोई ऐसा राजनेता है जिसके यहां आप जाते हो, बोलते हो कि सर कॉलोनी में बड़ा पानी लग जाता है, राइट, सांप वांप निकलते हैं, तो राजनेता बोलता हाँ एकदम एकदम दो महीना बस अभी फंड आ रहा है, आपके यहाँ पे रोड बन जाएगा, नाली बना देंगे। तो ये जो <laughs> झूठा वायदा है इसको क्या कहते हैं? झूठा आश्वासन, इसको बोलते हैं लिप सर्विस। क्या बोलते हैं भाई? इसको बोलते हैं लिप सर्विस। नहीं नहीं, शबरीमाला मंदिर में तो अलाउ भी हो गया, राइट, शबरीमाला मंदिर में अक्षिता अलाउ हो गया ना, लेडीज तो अब जा सकती हैं, क्लियर। और वैसे भी कोर्ट कहता है कि भाई कोर्ट ने तो हाँ अलाउ है अब। See, so Narayan Guru had openly criticized the Congress, Congress for its lip service towards lower caste. यानी कि नारायण गुरु ने निचली जातियों के प्रति कांग्रेस के सिर्फ शब्दों के आश्वासन की कड़ी आलोचना की। हाँ, पहले नहीं था, पहले नहीं था, ठीक है। सो अभी हमारा भाई कॉन्स्टिट्यूशन है, काफी पावरफुल है, slowly slowly everything will change. सभी, खाली हिंदू धर्म में नहीं, सभी धर्मों में चेंज होंगे, right. Let's party for the uniform civil code, सबके लिए लाया जाए, सभी धर्मों के लिए लाया जाए और लाया जाना चाहिए, ठीक है। एक साथ मिलते हैं <laughs> यूनिफॉर्म सिविल कोड, और आप बनो, इस बात को आगे लेके आना, ठीक है। सो इन्होंने Narayan Guru openly criticise the Congress for its lip service towards lower caste. उन्होंने कहा कि जो कांग्रेस है ना वो सिर्फ निचली जातियों का शब्दों के साथ, बिल्कुल, और हमारे आर्टिकल 44 में भी है, तो सिर्फ शब्दों के साथ आश्वासन देती है, उसकी उन्होंने कड़ी आलोचना की। He even opposed Mahatma Gandhi for his faith in Chaturvarna.
Okay, uh, why did many of the lower caste reformers of South India criticize Congress? They criticized Congress because in the Congress they could see that there was a very large number of the Brahmins. Congress में उस समय जितने भी अधिकतर लोग थे ना, वो ऊंची जाति के थे, राइट, ऊंची जाति के थे, इसलिए अधिकतर जो आप देखोगे कि जो साउथ इंडिया वाले हैं वो उनको क्रिटिसाइज करते थे। दूसरी एक और बात थी, दे कुड सी दैट बहुत पहले से भाषाई को, भा, भाषा को लेके आंदोलन होते रहे। दे कुड फाइंड कि भाई जो कांग्रेस में जो मेजॉरिटी स्पीकिंग है वो हिंदी बोल रही है, तो कहीं हम हाशिए पे ना चले जाएँ, ठीक है, चलो। He even opposed Mahatma Gandhi for his faith in Chaturvarna, which he considered as the originator of caste system and untouchability. इन्होंने महात्मा गांधी का भी विरोध किया। किस लिए महात्मा गांधी का विरोध किया? क्योंकि महात्मा गांधी वो चतुर्वर्ण व्यवस्था में विश्वास करते थे। महात्मा गांधी जो है, आपको पता है कि वो कहते थे कि हिंदू धर्म में, वैदिक रिलीजन में बहुत पहले से वर्ण व्यवस्था है। महात्मा गांधी कहते थे वर्ण व्यवस्था को रहने दो, समाज में बराबरी ले आओ, समाज में भैया बराबरी लेके आओ, क्लियर, सबके लिए सब कुछ खुला होना चाहिए, सबको मंदिर में जाना चाहिए, बराबरी की बात करते थे, लेकिन वो वर्ण व्यवस्था को हटाने की बात नहीं करते थे, ठीक है। इसलिए ये हमारे नारायण गुरु साहब ने भी ने महात्मा गांधी का भी विरोध किया, क्योंकि इनका मानना था जो हमारी वर्ण व्यवस्था है, चतुर्वर्ण है, वो कास्ट सिस्टम यानी हमारी जाति व्यवस्था एंड अनटचेबिलिटी, अछूतपन, यह इसको इसी की वजह से है, चतुर्वर्ण व्यवस्था की वजह से ही है। Then he gave the slogan, इन्होंने क्या स्लोगन दिया? One religion, one caste and one God for mankind. हाँ बिल्कुल, वर्ण व्यवस्था, गांधी जी ने कास्ट की बात नहीं की थी, गांधी जी ने वर्ण व्यवस्था की बात की। So he gave the slogan one religion, one caste and one God for mankind. इन्होंने एक धर्म, एक जाति और मानव जाति के लिए एक ईश्वर का नारा दिया, ठीक है, ओके। इनके शिष्य और हुए कौन? सहोदरन अय्यप्पन। याद रहे, यही सहोदरन अय्यप्पन ने किसके बारे में कहा है? ईवी रामास्वामी पेरियार के बारे में भी यही सहोदरन अय्यप्पन बोले हैं, तमिलनाडु वाले के बारे में। यही सहोदरन अय्यप्पन ने, ये इन्हीं के शिष्य थे। किनके शिष्य थे? नारायण गुरु के। इन्होंने क्या कहा? No religion, no God, no caste. इन्होंने कहा one religion, one caste, one God for mankind. लेकिन इनके जो डिसिपल थे किसी के अगेंस्ट में कभी नहीं बोला। इस व्यक्ति को अगर हम कह रहे हैं, ये देखो अछूत होते हुए भी इनको ज्ञान की प्राप्ति हुई और वास्तव में देखो सही ज्ञान की प्राप्ति हुई है। सही ज्ञान की, महिलाओं के लिए काम करो, समाज में जाति व्यवस्था ना हो, अनटचेबिलिटी को हटा दो, मंदिर सबके लिए खोल दो। असली ज्ञान तो भैया यही है ना, और क्या चाहिए, ठीक है। तो और इन्होंने कहा वन, एक ही रिलीजन हो, एक ही कास्ट हो, एक ही गॉड, पूरे मैनकाइंड के लिए, सबके लिए एक ही ईश्वर है। लेकिन इनके डिसाइपल जो सहोदर, इनके जो चेले थे, शिष्य थे, सहोदरन अय्यप्पन, इनका मानना था कि कोई धर्म नहीं है, कोई भगवान नहीं है और कोई जाति नहीं है। हम्म, इन्होंने अच्छी बातें बताई। He simplified rituals regarding birth, death and marriage. आज भी हमारे यहाँ पे when somebody dies और some birth takes place, हमारे यहाँ कितने पूजा पाठ वगैरह कई सारे मैरिज, हमारा तो शादी में हालत खराब हो गया था, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल नहीं। आप, आप सोचती हैं, क्यों सोचती हैं? क्योंकि आपको उस प्रकार का सेटअप दिया गया है। अंशिका, आपकी जो सोच है, ये सारी सोच क्यों है? क्योंकि आप एक पहले से जो समाज, आपके फैमिली वाले अच्छे हैं, आपको अच्छा पढ़ाई लिखाई दिया है, एक लैपटॉप दिया है जिसपे बैठ के सब कुछ देख रही हैं, यूपीएससी की पढ़ाई कर रही हैं, तब यह ज्ञान आया है। और ये बेचारे ये अछूत थे और जा करके शिक्षा वहां पे कोई पढ़ाई नहीं थी, तो ये सारी बातें उन्होंने खुद से सीखी हैं। तो ऑफ कोर्स हम लोगों को तो किताब में मिल जाती है, ठीक है। हाँ, तो इन्होंने क्या किया कि जितने भी रिचुअल्स होते हैं, जन्म से, मृत्यु से, विवाह से संबंधित अनुष्ठानों को इन्होंने सरल बनाया। क्या बनाया? He simplified rituals. He achieved the notable success in transforming the untouchables into backward class. क्या किया इन्होंने? हाँ, इन्होंने क्या किया कि जितने भी अछूत थे, पहले अनटचेबल्स थे, उनको भाई पिछड़ा वर्ग का दर्जा दिलाया। उनको कहा कि भाई धीरे-धीरे इनकी वजह से उनको अछूत से हटा दिया गया और उनको बैकवर्ड क्लास माना गया। तो आप समझ सकते हैं कि this was a very good man, जो केरल के Shri Narayan Guru हैं, बहुत अच्छे आदमी थे। इनका एस एन डी पी प्रोग्राम बहुत ही अच्छा है एंड बहुत सारी अच्छे काम किए हैं। So this is all about, uh, this S N D P. देखो इस प्रोग्राम में क्या-क्या चीजें थी। S N D P programme for Ezhavas and other lower caste, कई सारे जो अछूत, अछूत जो थे उनके लिए और इनकी जो जाति थी इजवा, उनके लिए कौन-कौन से प्र-, इन्होंने प्रोग्राम चलाए। ध्यान दीजिएगा, प्रोग्राम है right to admission to public school, पहले अछूतों का एडमिशन सरकारी स्कूलों में नहीं होता था, तो सरकारी स्कूलों में प्रवेश का अधिकार दिलवाया। रिक्रूटमेंट टू गवर्नमेंट सर्विस, अब आपको मैंने बता रहा है, बता रखा है कि already the Brahmins and the upper caste were chosen, were preferred in the government services. लेकिन एसएनडीपी ने अपना पूरा दम लगाया और लगाने के बाद से कहा कि भाई अछूत हैं तो हम क्या मतलब फिर दूसरे जगह से आए, एलियन तो नहीं है ना। तो इन्होंने गवर्नमेंट सर्विस में अछूतों के रिक्रूटमेंट के लिए भी बात करी, सरकारी सेवाओं में भर्ती की बात करी। Access to roads and entry to temples, याद रहे साउथ में there was a system that the Achuts were not permitted to walk on the road which the Brahmin took. ब्राह्मणों के रास्तों से होकर के अछूतों को गुजरना नहीं होता था। समझ रहे हैं आप लोग? देखो कितनी प्रॉब्लम है, कितनी प्रॉब्लम है उस समय के सोसाइटी में, कितनी प्रॉब्लम थी। Then he give them access to roads and entry to temples. बोला कि ऐसा क्या है, आप ब्राह्मण हैं, ऊंची जाति के हैं, तो आप कोई थोड़े ना आसमान से आए हैं और हम जो है नर्क से उठ के आ गए हैं। यानी कि इन्होंने ब्राह्मणों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले मार्गों पर सभी जातियों का चलना शुरू करवाया, मंदिरों में प्रवेश शुरू कराया, entry to temples. See how good a man he is. Then SNDP के प्रोग्राम में पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन भी दिलाया, राजनीतिक प्रतिनिधित्व भी दिलवाया। किसके लिए? अछूतों के लिए, कि भाई वो नेता भी बन सके। क्लियर है? सो ये पूरा था, तीन लोगों के बारे में आपने पढ़ लिया। किस किस के बारे में पढ़ा भाई? टी आर चौधरी के बारे में पढ़ा, he was from the Andhra Pradesh, Atmasamman movement. दूसरा आपने पढ़ा कर्नाटक के बारे में, वोकलिग और लिंगायत मूवमेंट, जहां पे मैसूर के पास भाई ये लोग गए हैं। हाँ, मैसूर में, मैसूर के राजा के पास गए हैं और एक कमेटी बनी है, सर लेस्ली मिलर कमेटी, और उसने कहा कि भाई सबको जॉब दिया जाना चाहिए। और लास्टली आपने पढ़ा नारायण गुरु के बारे में, जो इजवा कास्ट के थे, उन्होंने ज्ञान प्राप्त किया। ज्ञान प्राप्त करने के बाद एक कंपनी बनाई एसएनडीपी, और एसएनडीपी के प्रोग्राम थे कि भाई अनटचेबिलिटी को हटाओ, मंदिर ऐसे बनाओ जहां सभी लोग जाएं। कांग्रेस का इन्होंने विरोध किया कि तुम खाली आश्वासन देते हो, महात्मा गांधी का विरोध किया क्योंकि तुम वर्ण व्यवस्था को का प्रचार करते हो। बिल्कुल बिल्कुल, कांति सिंह ऐसा था उस समय, ठीक है। इन्होंने, इन्होंने स्लोगन दिया कि भाई एक ही ईश्वर, एक ही जाति और एक ही, अ, पूरे मानव के लिए एक ही धर्म होना चाहिए, ठीक है। बर्थ, डेथ, मैरिज, जन्म, मृत्यु, विवाह, इससे संबंधित जो रिचुअल्स हैं, जो अनुष्ठान हैं, उसको सिंप्लीफाई, उसको सरल बनाया।
He achieved notable success. जितने अछूत थे अछूतों को बैकवर्ड क्लास बनाया, अब लोग उनसे घृणा नहीं करते हैं वहां पे। देन एसएनडीपी के प्रोग्राम में लोअर कास्ट के लिए और अछूतों के लिए और क्या क्या था, उनको स्कूलों में प्रवेश का अधिकार दिलवाया, उनको गवर्नमेंट जॉब में, अ, सेवाओं में भर्ती का अधिकार दिलवाया, ब्राह्मणों द्वारा प्रयोग किए जाने वाले मार्गों पर सभी जातियों का चलना, हाँ, access to road and entry to temples, मंदिरों में प्रवेश दिलवाया, पॉलिटिकल रिप्रेजेंटेशन दिलवाया। क्लियर है? एनीवेयर किसी को अभी डाउट है तो कल हम बड़े पढ़ेंगे अंबेडकर साहब के बारे में इसी टाइम पे, राइट? और कल की क्लास हम थोड़ी अर्ली करने की कोशिश करेंगे, क्लियर? क्योंकि, अ, कई लोगों का छूट जाता है। ओके ठीक है। अ, कश्यप, मुझे आपके क्वेश्चन ही मैंने अभी दे-, देखे नहीं है, मैं एक बार उनको देख लेता हूँ। रात को मैं कल रात को 3 बजे तक क्वेश्चन बनाया, 11 क्वेश्चन, 10 क्वेश्चन इंटरनेशनल रिलेशन से क्वेश्चन फ्रेम किया, English Hindi English Hindi English Hindi, ठीक है। So I was so much busy, ठीक है। तो मैं आपको अगले क्लास में उसका जवाब दूंगा, ठीक है, डोंट वरी। अ, पहले सी को पार करना गलत माना जाता था, ऐसा था। बाद के समय में स्पेशली जब हम देखते हैं कि मॉडर्न पीरियड में हमारे फौजी नहीं पार करते थे, ठीक है, ऐसा था। नहीं नहीं अंशिका, मैं ऐड कर लेता हूं, बिल्कुल बिल्कुल कांति, चलो ठीक है। एंड, एंड कुछ लोगों को मैं क्वेश्चन दिया भी हूं, मैं अभी अभी ठीक है, मैं जो भी हैं, जो भी लोग हैं उनको ऐड। अच्छा वो क्वेश्चन का ध्यान देना, Mahatma Gandhi was reformist, Mahatma Gandhi reformist थे, बट वो रिवाइवल नहीं करना चाहते थे कि पुराने टाइप का करो। And moreover he was not a religious leader, religious leader नहीं थे वो, ठीक है। समाज में सुधार चाहते थे, सबको पढ़ाया जाए, खुद भी उन्होंने बैरिस्ट्री कर रखी थी। क्लियर? चलो मैम, बिल्कुल बिल्कुल। कास्ट सिस्टम को सपोर्ट नहीं करते थे। हर्ष Jain, there is a difference between वर्ण सिस्टम। वर्ण सिस्टम को मतलब कि he believed that whatever और Veda says that was right. उनका मानना था कि वेदों में बातें सही लिखी हैं, ठीक है, इसलिए उन्होंने इक्वालिटी की बात की थी। कई सारी चीजें उन्होंने करी हैं। उनको रिवाइवलिस्ट नहीं कहते हम, सुधारवादी थे वो, ठीक है। सोशल मूवमेंट तो भाई वो पॉलिटिक्स से, सोसाइटी से, सभी चीजों से जुड़े हुए थे। So we do not call him, उनको रिवाइवलिस्ट नहीं कहते हैं। वो कभी नहीं कहते थे कि हिंदू धर्म, वो भाई मुसलमानों को भी उतना ही, अ, इज्जत देते थे। मैं बिल्कुल सबको ऐड कर लूंगा, डोंट वरी।
ठीक है, आंसर सबको लिखना है और ध्यान देना है, क्लियर। चलिए, सो लेट्स मीट एट, अभी कितना हो रहा है, साढ़े बाईस, ग्यारह बज के पाँच मिनट पे हम लोग मिलते हैं। एक बार मुझे उसको भी फिर से मतलब रिवाइज करना है, ग्यारह, ग्यारह बजे, ठीक है, एक बार रिवाइज कर लूँ मैं उसको। एक्चुअली मैं हर एक क्लास के पहले ट्रांसलेट करता हूँ, मेरे पास हिंदी में चीज़ें नहीं होती हैं, <laughs> इंग्लिश में ही होती हैं, उसको मैं हिंदी में करता हूँ, इसलिए थोड़ा टाइम लगता है, ठीक है। तो इसलिए, और आप में से ज़्यादातर हिंदी वाले हैं तो इसलिए थोड़ा मुझे टाइम लग जाता है, आजकल ऑफिस भी है। आकांक्षा, ओके, हाँ आकांक्षा का जवाब देते हैं। आकांक्षा ने क्या पूछा था? हम्म, हाँ, आपने आकांक्षा ने क्वेश्चन पूछा था, क्या पूछा था आकांक्षा, एक बार, अ, याद दिलाइए, वन मिनट, रुकिए रुकिए रुकिए, मैं आपके क्वेश्चन को निकाल ही देता हूँ। और हाँ, आकांक्षा का क्वेश्चन है भैया कि, अ, वी उपनिवेशीकरण क्या होता है। देखिए, हमारे देश में अंग्रेजों का शासन था और अंग्रेजों की कॉलोनी थी, उपनिवेश था यहाँ पे। तो हमारा देश जब आजाद होना शुरू हो रहा था तो अंग्रेज क्या कर रहे थे? अंग्रेज चाहते थे कि धीरे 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 जो भी नियम उन्होंने कानून लाए थे उसी से संविधान, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट, उसी से ये बन रहा था। तो हमारे देश के राजनेताओं में ने जब संविधान बनाना शुरू किया और धीरे धीरे अंग्रेजों ने जब यहां से जाने की कोशिश शुरुआत शुरू कर दी, तो उसी को हम बी उपनिवेशीकरण कहते हैं। अब जरा सोचो कि कॉलोनाइजेशन अच्छा है या बुरा है, ठीक है। कॉलोनाइजेशन भाई कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म से रिलेटेड है, ठीक है। कॉलोनाइजेशन जो है, उपनिवेशीकरण अच्छा है या बुरा है, इसका एग्जाम्पल मैं दे देता हूं। सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद क्या हुआ था कि इवन एशिया के और अफ्रीका के कई देशों को अंग्रेजों ने स्वतंत्रता दे दी। तो स्वतंत्रता दे दी यानी कि अंग्रेज जब जैसे ही अंग्रेज जाएंगे, कॉलोनी को छोड़ के जाएंगे, तो क्या हो जाएगा, डीकोलोनाइजेशन हो जाएगा। और हम जो तीस मार खान बनते हैं, वैसे बिल्कुल भाई है कि हम एक बहुत ही सफल सफल रिपब्लिक हैं। We are very very you know successful democracy. हमारे यहां पे आज तक तख्ता पलट नहीं हुआ है, कभी नहीं हुआ है, कभी भी सेना का शासन नहीं हुआ है। तो क्या हुआ कि कई बार अंग्रेजों ने, अंग्रेजों ने जब जैसे ही कई सारे देशों को आजाद कर दिया तो डिकोलोनाइज हो गया। आजाद करते ही, हाँ अरे हमें भी बिल्कुल ऐड करेंगे, आजाद करते ही क्या हुआ, वहां पे केओस शुरू हो गया। आकांक्षा ध्यान देना, मैं कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म पे आ रहा हूं। जैसे ही ये देश आजाद हुए वहां पे ड्रामे शुरू हो गए।
ठीक है, और ड्रामे शुरू हुए, उसके साथ ही क्या हुआ, अंग्रेजों की जगह किसी तानाशाह ने ले ली, अंग्रेजों की जगह कोई डिक्टेटर आ गया। क्लियर? क्यों आया? इसलिए आया क्योंकि भाई अंग्रेज जो थे वो क्या कर रहे थे, बिल्कुल ही नियम कानून कागजों से काम कर रहे थे। They were working on a system. अब मैं कॉलोनाइजेशन को डिफेंड नहीं कर रहा हूं, जैसे मैं वहां पे आपको कहा था कि I am not defending Hinduism, वैसे ही मैं अंग्रेजों के कार्यों को डिफेंड नहीं कर रहा हूं, बट मैं कह रहा हूं कि भैया आजाद होने से पहले you should have a clear idea, दिमाग में क्लियर आइडिया होना चाहिए कि देश चलाएगा कैसे। ऐसा नहीं ना फिर से कोई राजा साहब आ जाएंगे और फिर से वही, अ, कहानी शुरू हो जाएगी औरंगजेब वाली, ऐसा नहीं होना चाहिए। और ऐसा कई देशों में हुआ, लेकिन हमारे देश में क्या हुआ, हमारे देश में कांग्रेस ने इंडियन नेशनल मूवमेंट के साथ ही, भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन के साथ ही सरकार के प्रोसेस को सीखना शुरू कर दिया था। Clear? They were taking part into the constitutionalism, they were taking part into the ruling administration. Congress देखो कितना चुनाव उनाव लड़ती थी, विपक्ष वगैरह भी तैयार हो रहे थे। तो इसलिए हमारे यहां पे जब डीकोलोनाइजेशन शुरू हुआ, हाँ हमारे यहां पे जो डीकोलोनाइजेशन शुरू हुआ उसके पहले ही हमारे देश के नेताओं ने संविधान लिखना शुरू कर दिया, राइट? आजादी से पहले ही संविधान लिखना शुरू किया कि भाई कोलैप्स ना हो सिस्टम। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि संविधानवाद की प्रक्रिया होनी ही चाहिए जब हमारे यहां पे क्या होना चाहिए, वी, वी उपनिवेशवाद हो रहा है, वी उपनिवेशीकरण हो रहा है, तभी तो हम सफल रहे। हमने संविधान बड़े आराम से लिखा, हमने अंग्रेजों की चीजों से सीखा। अब आकांक्षा का जो नेक्स्ट प्रश्न था कि सर कॉन्स्टिट्यूशनलिज्म जो है ब्रिटिशर्स की देन है, ऑफ कोर्स है। क्यों? क्योंकि भाई उसमें कॉलोनाइजेशन और सेल्फ गवर्नेंस से रिलेटेड था। भाई पहले वो शासन करते थे, धीरे धीरे वो शासन कंपनी के हाथ से, अ, शासन किसके हाथ में गया था, क्राउन के हाथ में गया था। और उसके बाद से आप देखते हो कि गवर्नर जनरल काउंसिल से लेकर के जितनी भी प्रोविंशियल काउंसिल थे उसमें कांग्रेस वाले लोग भी धीरे धीरे आए थे, ये वाले लोग एडमिनिस्ट्रेशन में हिस्सा भी लेते थे, राइट? यानी कि ब्रिटिशों की वजह से ही हमने धीरे धीरे सेल्फ गवर्नेंस में स्टेप रखा पहला।
ठीक है, तो ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि अंग्रेज चाहते थे कि भाई हम भले चले जाएं, इंडिपेंडेंस होके चले जाएं, लेकिन भाई लोग जो है हमारी चीजों को मतलब ये इस व्यवस्था पे चलते रहें। और वो व्यवस्था उन्होंने एक दिन में नहीं सीखी थी। आप कितने सारे चार्टर एक्ट पढ़ रहे हो, एक गलती के बाद दूसरी गलती, दूसरे गलती को 20 साल बाद सुधार रहे हैं। That means we can say कि जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इवॉल्व हो रहा है वो अंग्रेजों की वजह से हो रहा है। तीसरे वाले में उनका क्या कहना था भाई, जो उदारवाद, संसदीय लोकतंत्र, मुक्त बाजार और व्यक्तिगत स्वतंत्र जो हैं, इसका तालमेल उपनिवेशवाद। अंग्रेजों के समय में सैनिक होते थे, सामाजिक थे, मतलब सैनिक थे, सारी चीजें मतलब समाज में जितनी जरूरत होती थी उतना ही अंग्रेज अपने हिसाब से छोड़ते थे, राइट। लेकिन गवर्नमेंट ने जब काम शुरू किया तो क्या किया, जब हमने अपना संविधान बनाया तो अंग्रेजों से बेहतर संविधान बनाया। हमने यहां पे लोगों के लिए अधिकार बनाए, लोकतंत्र बनाया, क्लियर, सारी चीजें बनाई। तो ये तीसरा पॉइंट यही कह रहा है कि भाई ये वाली चीजें अंग्रेजों के समय में शक्ति या मतलब बल के हिसाब से होती थी। गवर्नेंस वो धीरे धीरे हमारे नेताओं ने सीख लिया था, लेकिन संविधान बनने के बाद से हमने खुद से उस उस चीज को, सेना को हटा करके हमने क्या लेके आए हैं, हम हम लोगों के लिए क्या लाए, पार्लियामेंट्री सिस्टम ले आए, हमने हमने ओपन मार्केट ले आया, हमने फंडामेंटल राइट्स की बात की, व्यक्तिगत स्वातंत्र की बात की। तो आकांक्षा ये तीसरा पॉइंट यही कह रहा है। थर्ड वाला आप समझ गए कि पहले जहां पे अंग्रेज जो है वो अपना गवर्नेंस चलाने के लिए, एडमिनिस्ट्रेशन चलाने के लिए क्या यूज कर रहे थे, they were using they were using the power and paper. उनके पास अपने जो एक्ट्स होते थे उनसे। हमारे संविधान निर्माताओं ने सेम चीज में जब संविधान बनाए तो उसमें सीखा कि भाई वहां पे दिक्कत थी, तो हमने फंडामेंटल राइट्स लाए, हमने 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 पार्लियामेंट्री सिस्टम लाया। क्लियर है? चलो, एंड uh, अक्षय मैं आपका जवाब दे दूंगा, अभी मैं क्वेश्चन देख लेता हूं। ठीक है, तो let's meet at eleven eleven P M. Thanks and जय हिंद। तो इसीलिए कभी है कि स्वतंत्रता, अब देखो कई जगहों पे क्या हुआ, कई जगहों पे कई सारे स्वतंत्र हो गए और स्वतंत्र होने के बाद तानाशाह बन गए वहां पे। सिर्फ म्यांमार में ही नहीं, उधर आप जाओ इजिप्ट वगैरह में, आप उधर जाओ आ, सीरिया में, हर एक जगह पे ऐसे ही। पहले वहां पे अंग्रेजों का शासन हुआ करता था। अफ्रीका में। Today topic of medieval class we are going to learn about Parmara kings. Parmar राजाओं के बारे में हम पढ़ेंगे। हाँ, तो वहां पे कोलैप्स होने लगा सिस्टम।
राइट। स्वतंत्रता ऐसे नहीं लेनी है, स्वतंत्रता ले रहे हैं, राइट। शादी करने के लिए सब खुश है, अरे शादी होगी, शादी होगी, शादी होगी, पहले सोच तो ले शादी होगा तो खिलाएगा क्या। शादी करने के लिए खुश हो ना, स्वतंत्रता पाने के लिए सबको खुशी चाहिए, अरे खूब बढ़िया होगा, मजा आएगा, शादी होगी। अब शादी होगी तो खिलाएगा क्या, तो कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो होना चाहिए, ठीक है, ये होना चाहिए। चलिए, सो लेट्स मीट एट 11, <laughs> 11 बजे मिलते हैं और फिर हम पढ़ेंगे medieval history. So thanks and जय हिंद।